दोस्तों, yes bank की बात करें, yes bank ने किया है बहुत बड़ा फैसला। और जैसे कि yes bank लगातार नई टेक्नोलॉजी के दम पे अपने आप को सबसे अलग हटके बैंक साबित कर रहे हैं, उसी श्रेणी में एक बड़ा फैसला और किया गया है। अब आप देख सकते हो कि yes bank का स्टॉक जो इस समय 16 के आसपास है, आने वाले समय में यह स्टॉक थ्री डिजिट में आराम से जा सकता है। और इसके पीछे है बहुत बड़ी वजह, जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। वैसे yes bank के स्टॉक में ज़्यादा तेजी नहीं बनने के पीछे सिर्फ लोगों का डर है और वो है 81 बॉन्ड्स का मामला, कहीं बाजी पलट न जाए। लेकिन अगर 81 बॉन्ड्स बहाल भी हो जाते तो कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी अगर आप देखें तो yes bank ने अपने रास्ते सब खोल के रखे हुए। अब फिर से yes bank को पहले वाली प्रॉब्लम नहीं आएगी जो राणा कपूर के वक्त में हुई थी। सबसे जो बड़ी बात है कि इस समय एनपीए वन परसेंट से भी नीचे आ गया है, तो ऐसे में आने वाले समय में बैंक को फंड रेज करने में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम होगी नहीं और जो इन्वेस्टर है वो भी बैंक के साथ में खड़े इस समय। सबसे जो बड़ी बात है कि ग्लोबल लेवल पे मार्केट की छवि जिस तरह से अच्छी बन रही है, बैंक इस जिस तरह से अपने कारोबार को वृद्धि कर रही है, वो आने वाले समय इसको तेज़ी से ऊपर लेके जा सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारी बातें हैं जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या yes bank में ये निवेश का बिल्कुल सही वक्त है। इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर बीएसई सेंसेक्स की बात करें तो आज 700 की ज़बरदस्त हमने तेजी देखी है और जैसे कि आपको पता है फ्राइडे को 700 पॉइंट की गिरावट हुई थी, वो सारी भरपाई आज हो गई है और ये काफ़ी अच्छी बात रही। और ऑलरेडी हमने वीडियो में डिस्कस किया था कल कि जो इंटरनेशनल मार्केट में तेज़ी बनी उसके हिसाब से बाजार में तेज़ी बिल्कुल बन सकती है और बिल्कुल वैसा ही हुआ। अब निफ्टी फिफ्टी की बात करें तो 18,264 का स्तर फिर से इसने पा लिया है 1.08% की तेज़ी के साथ में। निफ्टी बैंक में तेज़ी और अच्छी थी, आप देख सकते हो 43,284 के स्तर पे 1.46% की शानदार तेजी थी। लेकिन आज निफ्टी पीएसयू बैंक में गिरावट देखने को मिली है, आप देख सकते हो 4,115 के स्तर पे यहाँ पे करीब 0.93% की यानी लगभग 1% की गिरावट थी। तो सरकारी बैंकों में आज गिरावट देखने को मिली इतनी बड़ी तेजी के बावजूद भी। निफ्टी प्राइवेट बैंक की अगर बात करें तो 21,843 के स्तर पे 1.70% की तेजी थी। तो सरकारी बैंकों में तो गिरावट थी, लेकिन प्राइवेट सेक्टर के बैंकों ने आज बड़ी दौड़ लगाई है। yes bank की बात करें, स्टॉक की शुरुआत 16 पर हुई, फ्राइडे की क्लोजिंग 15.95 पर थी और इंट्राडे में 15.95 भी हमने देखा है, यानी क्लोजिंग के आसपास ही गिरावट तो नहीं हुई है। जो हाई बना वो 16.20 का है, तो काफ़ी अच्छी तेजी भी बनी, लेकिन बड़े फंड हाउस की यहाँ पे कुछ दबाव के हिसाब से कि प्रॉफिट बुकिंग हुई है और उस हिसाब से थोड़ा स्टॉक फिर नीचे आया 16.05 पर 0.63 परसेंट की क्लोजिंग दी है हमने पॉजिटिव। अब यहाँ पे देख सकते हो कि बहुत सारे बैंक जिन्होंने आपने लॉक इन पीरियड के पहले और जब बैंक की शुरुआत रिस्ट्रक्चर स्कीम के तहत वहाँ पे निवेश किया था, उनकी खरीदारी दस रुपये के आसपास है, वो इस समय अपना प्रॉफिट बुक करें थोड़ी थोड़ी मात्रा में और इसी वजह से एक बार तेजी बन नहीं पा रही है। जैसे उनकी प्रॉफिट बुकिंग खत्म होगी फिर यहाँ पे शानदार तेजी शुरू हो जाएगी। अगर हम वॉल्यूम की बात करें, पिछले एक महीने पर इसका 13 करोड़ का वॉल्यूम था, 4 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले इसका 10 करोड़ का वॉल्यूम था, 3 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और फ्राइडे को इसका 6 करोड़ का वॉल्यूम था, 2 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और आज 8 करोड़ का वॉल्यूम हुआ। तो काफ़ी अच्छे वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है, लोगों का रुझान स्टॉक की तरफ बना हुआ है। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है। yes bank ने एमएसएमईज के लिए एक ज़बरदस्त स्कीम शुरू की है, यानी एमएसएमई अब 3 करोड़ तक का लोन ले सकते हैं सोलर पैनल इंस्टॉल करने के लिए yes bank के माध्यम से, और ये स्कीम काफ़ी शानदार है। तो यहाँ पे yes bank ने मंडे को अनाउंस किया है कि उन्होंने एक नई लेंडिंग प्रोग्राम स्कीम शुरू की है, यस किरण, और ये एमएसएमई जो सोलर पैनल इंस्टॉल करना चाहते हैं उनके लिए ये एक स्कीम शुरू की गई है। और आप देखिए इस स्कीम के तहत ज़्यादा से ज़्यादा सस्टेनेबल एनर्जी को प्रमोट करने के लिए एक तरह से ये काफ़ी बड़ी पहल है yes bank की तरफ से। तो यहाँ पे देखिए स्मॉल और मिड साइज बिजनेस जो एंटरप्राइजेस है उनके लिए काफ़ी बड़ा फ़ायदेमंद होने वाला है जो स्कीम है यस किरण, इसके माध्यम से उनको जो लोन है वो आराम से मिल पाएगा। अब यहाँ पे yes bank ने एक बिजनेस टाइप किया शानदार सोलर पैनल के लिए, जिसमें आप देख सकते हो जो मैन्युफैक्चरर है टाटा पावर सोलर सिस्टम, इसके अलावा गोल्डी सोलर सिस्टम, लूम सोलर और पैनासोनिक सोलर सिस्टम, इन सब के माध्यम से इनके साथ में जो Partnership की है yes bank ने, उसके माध्यम से वो एमएसएमईज को आराम से कम प्राइस में और इजी तरीके से यहाँ पे सोलर पैनल प्रोवाइड कर पाएंगे। yes bank का मुख्य उद्देश्य है कि जो एमएसएमईज है उनको कहीं जगह पे धक्के न खाने पड़े, बल्कि उनको आराम से इजीली yes bank के माध्यम से सोलर पैनल उपलब्ध कराया जाए। और इसके लिए उन्होंने एक तरह से पूरी की पूरी उनके लिए yes bank ने एक सेवा शुरू कर दी है, जिसमें आराम से उनको सोलर पैनल भी मिल जाएगा और उसके लिए सब तरह से देखें जो लोन प्रोवाइड करना है वो सारा मामला भी yes bank सल्टा देगी। yes bank के जो कंट्री हेड है धवन शाह, उनका कहना है कि जो एमएसएमईज है उनको हम एक ईजिली जो सोलर सिस्टम प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसके माध्यम से उनको किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी और yes bank हर तरह के उनके जो भी प्रॉब्लम है उसको कम करके उनको बहुत ही सफिशिएंट कॉस्ट में, यानी बहुत ही कम कॉस्ट में यहाँ पे सोलर पैनल पैनल हम उपलब्ध कराएंगे। सबसे बड़ी बात है कि इस स्कीम के तहत जो भी उनका जो ऑपरेशनल कॉस्ट है उसमें काफ़ी ज़्यादा कमी आएगी। इसके अलावा ये फ्लेक्सिबल लोन होगा जो अलग अलग टेन्योर के हिसाब से उसको सेट किया गया है और ये एंड टू एंड सपोर्ट होगा, यानी yes bank की तरफ से जो टीम है yes bank की वो सारी की सारी फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करके इनको सोलर पैनल इंस्टॉल करके देने में मदद करेगी। अब इस स्कीम के तहत देखें तो जो एमएसएमई है उनको 3 करोड़ तक का लोन प्रोवाइड किया जा सकता है 6 ईयर के टेन्योर के लिए और इसके लिए ऊपर मॉरेटोरियम होगा 6 मंथ का।
तो यहाँ पे yes bank सरकार ने जो अपना गोल सेट किया कि 2030 तक 500 गीगावाट की कैपेसिटी को पाना है विंड एनर्जी के माध्यम से, उसमें अपना योगदान देने जा रही है। यानी इंडिया जो जी ट्वेंटी की इस बार जो मेजबानी करने जा रही है, जिसमें yes bank अपनी तरफ से एक बड़ा सहयोग करने जा रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में इसमें लोग इंटरेस्ट ले और इसीलिए एक बड़ा एक आप तरह से देखें तो योगदान होने जा रहा है yes bank की तरफ से। तो यहाँ पे देख सकते हो कि जो हमारे पावर मिनिस्टर आर के सिंह, उनकी तरफ से जो बेंगलुरु में मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग के दौरान उन्होंने एक बड़ा बयान दिया गया। उनका कहना है कि इंडिया की जो रैंक है टॉप फाइव के अंदर आ चुकी है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स के अंदर, और ये बहुत बड़ी बात है। इंडिया इसमें बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। आप देख सकते हो कि ये बहुत बड़ा विजन है जो आने वाले इसमें yes bank का तो पूरा होगा ही, साथ में इससे एमएसएमई को बहुत सारा फायदा होगा और yes bank के बिजनेस में भी काफ़ी ज़बरदस्त वृद्धि होगी। तो जिस तरह से अलग अलग ये टेक्नोलॉजी yes bank की तरफ से आजमाई जा रही है, जो नए एक्सपेरिमेंट किए जा रहे हैं, उसका फायदा yes bank को देखने को मिलेगा। yes bank बैंकिंग सिस्टम को साथ में बहुत सारे ऐसे सिस्टम भी ऐड करें जिसकी वजह से उनको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिले, और ये काफ़ी बड़ी बात है। अब यहाँ पे yes bank में कोई खास तेजी नहीं बनी, इसके पीछे है कुछ बड़ी डील जिसके माध्यम से बिकवाली की गई है बड़े फंड हाउस ने, जिन्होंने लॉक इन पीरियड के पहले निवेश किया हुआ दस रुपए के बाद प्राइस से कुछ बैंक जो इस समय अपना कुछ प्रॉफिट बुक करे। आप देख सकते हो दस बजकर दस मिनट पर सिक्सटीन की प्राइस से twelve lakh forty seven thousand शेयरों की बिकवाली हुई। उसके बाद आप देख सकते हो फिर से एक बजकर बारह मिनट पर फिफ्टीन पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से eighteen lakh eighty three thousand शेयरों की एक और बिकवाली हुई। लेकिन उसके बाद में कुछ खरीदारी भी शुरू हुई। आप देख सकते हो दो बजकर दस मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से eight lakh seventy seven thousand शेयरों की खरीदारी हुई। तो फिर दस बजकर दो बजकर दस मिनट पर ही सिक्सटीन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से ही यहाँ पे एक thirty three lakh ninety four thousand शेयरों की बम्पर खरीदारी हुई। उसके बाद तीन बजकर नौ मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से twenty one lakh ninety eight thousand शेयरों की एक और बड़ी खरीदारी हुई। फिर तीन बजकर दस मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से ही twelve lakh forty seven thousand शेयरों की एक ज़बरदस्त खरीदारी और हुई। लेकिन उसके बाद में अगर आप देखें तो तीन बजकर तेरह मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट वन फाइव की प्राइस से twenty five lakh four thousand शेयरों की बिकवाली हुई। और उसके बाद तीन बजकर पंद्रह मिनट पर आप देख सकते हो सिक्सटीन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से ten lakh sixty two thousand शेयरों की एक और बिकवाली हुई। तो बड़े फंड हाउस ने खरीदारी तो की है बिल्कुल नो डाउट, लेकिन साथ में कुछ बड़ी बिकवाली भी है और इसी वजह से आज yes bank में उस तेज़ी का मजा नहीं हुआ जिस वजह से आज प्राइवेट सेक्टर के बैंक दौड़े। लेकिन आप समझ सकते हो कि लॉक इन पीरियड के जो शेयर जाम थे अब वो धीरे धीरे फ्री हो रहे हैं और ऐसे में आने वाले समय एक तेजी का दौर जरूर शुरू होगा। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का लेके यही मौका खरीदारी का yes bank आने वाले समय डेफिनेटली आपको एक जबरदस्त रिटर्न दे सकता है। यहाँ पे कम्युनिटी सेंटर भी स्टॉक के साथ बना हुआ आप देख सकते हो 91% बाय की कॉल है, 6% सेल की कॉल है और 3% होल्ड की कॉल है। इसका मतलब 100 में से 93% लोग इसको लेना पसंद करें तो बिल्कुल इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। कम से कम 3 से 5 साल इसको दीजिए, ये आपको डेफिनेटली मालामाल कर सकता है। लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.